Hello, welcome to current affairs factory. तो चलिए, आज बहुत ही खास दिन है bihar वासियों के लिए ही नहीं पूरे देशवासियों के लिए, क्योंकि आ, हम लोग जो है ना हमारे प्रिय Loknayak Jayprakash Narayan जी का जो बर्थडे है उसकी जो है ना आप बोल सकते 120वीं बर्थडे को हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो आज हम लोग डिटेल्स में देखेंगे कि Jayprakash Narayan जी कौन थे, हालांकि सब जानते हैं, और उनका जन्म कहाँ हुआ था, किस जगह पे हुआ था, उन्हें हम लोग प्यार से क्या बुलाते थे, उनका योगदान भारतीय इतिहास में क्या था, और स्पेशली जो नाइनटीन सेवेंटीज़ के दौर की जो emergency है जिसके लिए Jayprakash Narayan जी को JP या Loknayak के रूप में जाना जाता है, तो हम लोग आज विस्तार से जानेंगे उनके बारे में, ठीक है। तो न्यूज़ में क्यों है, आपको पता है कि union home minister Amit Shah ji ने अनवेल्ड किया है a 15 foot statue of Jayprakash Narayan उनकी 120वीं बर्थडे एनिवर्सरी पे। कहाँ पे? उनके जन्म स्थान जो सिताब दियारा विलेज है इन bihar Saran district, ठीक है। Jayprakash Narayan जी का जो एक तरह से आप जीवन काल बोल सकते हो, 1902 में इसकी जन्म, इनका जन्म हुआ था और उन्नीस सौ उन्यासी में जो है ना उनकी मृत्यु हुई थी। उनको जो है ना popularly referred as a Lok JP और अ Loknayak. Loknayak मतलब फोक हीरो, मतलब आप फोक कहने का मतलब क्या बोल सकते हो कि जो स्थानीय जो है ना हीरोइज्म दिखाने का जो एक तरीका होता है लीडरशिप में, उसके बारे में इनको तो Loknayak भी बोलते हैं और इन्हें हम लोग प्यार से JP भी बोलते हैं, ठीक है। Was an Indian freedom fighter and political leader. अगर हम इनकी जीवनी में, जीवन काल में अगर इनका रोल देखें फ्रीडम स्ट्रगल में, तो ही वॉज फायर्ड बाय, इनका ये जो है ना कार्ल मार्क्स से बहुत ज़्यादा प्रेरित थे और ये बर्कले जो कैलिफोर्निया में था वहाँ पे इन्होंने 1922 में जा कर के पढ़ाई किया, कार्ल मार्क्स के साथ जो है ना उनकी जीवनी को पढ़ा। और फिर जब ये 1929 में, ठीक है, 1929 में जब वो कांग्रेस ज्वाइन किए तो उन्होंने पार्टिसिपेट किया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, ठीक है, और वो जेल भी गए। गांधी जी की जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रहा था, ठीक है। फिर जब वो जेल से छूट गए तो उन्होंने कांग्रेस के अंदर कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी जैसी सीएसपी उसके जनरल सेक्रेटरी रहे। और ये जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी थे ये आचार्य नरेंद्र देव जी जो है ना गठन किया था और वो उनके प्रेसिडेंट थे। बाद में जब इंडिपेंडेंस के बाद जो JP, जो Jayprakash Narayan थे, Loknayak जी जो थे, उन्होंने सीएसपी को कांग्रेस की मेन पार्टी से निकालकर उसे सोशलिस्ट पार्टी कर दिया। और बाद में जो है ना उन्होंने जेबी कृपलानी जो किसान मजदूर प्रजा पार्टी के संस्थापक थे उनके साथ मिलकर के प्रजा सोशलिस्ट पार्टी उन्नीस सौ बावन में बनाया, ठीक है। तो आज़ादी के बाद पहली बार कांग्रेस का विभाजन देखने को मिला था, जो उनके कांग्रेस के अंदर के जो आ, सोशलिस्ट लोग थे और बोल सकते हैं जो आ, किसान मजदूरों से जुड़े हुए लोग थे, इलाइट को छोड़ करके जो शहरों से दूर मतलब गांव में जा कर के रहते थे, उन लोगों ने अपनी एक पार्टी बनाई जिसमें JP साहब थे, उसके बाद जे बी कृपलानी साहब थे, उन्होंने मिलकर के क्या बनाया उन्नीस सौ बावन में, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी। अगर आप बात करोगे कि सबसे इम्पोर्टेंट जो है ना गान मतलब JP जो Loknayak थे उनको जाना गया था total revolution that is sampoorna kranti। जब 1970 में प्राइम मिनिस्टर जो तत्कालीन इंदिरा गांधी जी थे उनको एक तरह से बोलिए कि हटाने के लिए जो कांग्रेस के अंदर जो भी नीति चल रही थी उस टाइम पे, उनके अगेंस्ट में जो है ना JP ने एक sampoorna kranti जो है ना लॉन्च किया, total revolution नाइनटीन सेवेंटीज़ में, ठीक है। और 1974 में उन्होंने एक और जो है ना स्टूडेंट मूवमेंट लॉन्च किया bihar में, और जिसे एक तरह से पूरे देशवासियों का बहुत समर्थन मिला और उस पार्टिकुलर मूवमेंट को जो है ना एक तरह से आप बोल सकते हो bihar movement के नाम से जाना जाता है। और रीज़न जो था ना 1974 के bihar movement का, नेतृत्व हालांकि JP ने किया था, लेकिन मेन रीज़न वो एक्चुअली बोल सकते हो नाइनटीन सेवेंटी से जो चलते आ रहा था हाई इन्फ्लेशन, महंगाई, जो बेरोजगारी थी, और एक तरह से बोल सकते हो जो सप्लाई चेन, मतलब लोगों की जो दिनचर्या नीड की जो चीज़ें होती है, आपको पता था कि उस टाइम पे हम लोग जो है ना एक तरह से फूड क्राइसिस बहुत ज़्यादा हुआ करता था, उतनी अच्छी जो है ना पैदावार नहीं होती थी, तो सप्लाई चेन में जो है ना बहुत ज़्यादा दिक्कत होता था। इन सब जो चीज़ें थी वो बैकग्राउंड में था किस चीज़ के, 1974 के जो bihar movement था, ठीक है। The movement ushered in the background जो मैंने आपको बता दिया, हाई इन्फ्लेशन, इसेंशियल कमोडिटीज़ जो होती है। It was during this movement that Jayprakash Narayan ji called for the peaceful total revolution, sampoorna kranti, ठीक है। अगर आप emergency की बात करोगे तो 1975 में Indira Gandhi was found guilty of violating electoral law by the Allahabad high court. आपको पता होगा कि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है ना, उन्होंने बेसिकली जो, अ, कैंडिडेचरशिप था आफ्टर इवन विनिंग, ठीक है, जो उन्होंने क्या किया कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, अ, जहाँ से इंदिरा गांधी जी लड़ी हुई थी, उन्होंने क्या किया उस पार्टिकुलर कंस्टिट्यूएंसी के वोट को नल घोषित कर दिया, ठीक है। जिसके बाद क्या हुआ कि जब भी attracted a gathering of 1 lakh people at the Ramlila ground and called for Indi-, Indira and the CM to resign and the military and police to you know disregard unconstitutional and immoral orders, ठीक है। सबसिक्वेंटली उसके बाद क्या हुआ कि Gandhi proclaimed a national you know emergency on the midnight of 25 June, और इतना ज़्यादा बढ़ गया। हालांकि JP साहब ने, आ, आ, कुछ, आ, एक तरह से बोल सकते हो उग्र होने की बात नहीं कही थी, लेकिन, आ, आप समझते हो कि जब भी कोई रूलिंग, आ, लीडर होता है और वो बहुत पावरफुल होता है तो वो कोशिश करते हैं कि अगर थोड़ी मोड़ी चीज़ें, अ, अगर आपको, आ, आ, लोग नाराज़ हो तो वो उसे दबाने की कोशिश करते हैं। तो उस हिसाब से जो है ना उस टाइम पे, अ, जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे उन्होंने क्या किया, emergency घोषित कर दिया 25 जून 1975 को, ठीक है। और जितने भी, अ, अपोजिशन के लीडर थे, यहाँ तक कि Jayprakash Narayan जी थे, उन सबको जो है ना क्या किया था, अरेस्ट करके जो है जेल में डाल दिया था, ठीक है। और उसके बाद आपको पता है कि पोस्ट emergency इंदिरा गांधी जी के अगेंस्ट में पूरे देश में लहर चल रही थी और इसका फ़ायदा जो कांग्रेस के उस टाइम के जो है ना प्रमुख लीडर थे और जो जनता पार्टी उस टाइम पे जनसंघ हुआ करता था, उन सब के जो लीडर्स थे उन्होंने पोस्ट emergency जनता पार्टी को फॉर्म किया अंडर the JP guidance, ठीक है। और Janata Party was voted into power and became the first. और, और आपको पता होगा कि भारतीय इतिहास में पोस्ट इंडिपेंडेंस पहली बार आफ्टर emergency जो है ना नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनी और जिसके प्रधानमंत्री आपको पता है कि मोरारजी देसाई को बनाया गया था। He was the unanimous choice for the office of Prime Minister, but he declined and chose to mention, you know, mentor the cabinet and political parties. और उन्होंने एक तरह से सब लोगों ने उन्हें प्रधानमंत्री कैंडिडेचर के लिए जो है ना नॉमिनेट किया, सब लोग सपोर्ट किए, लेकिन उन्होंने अंतोगत्वा प्रधानमंत्री बनने से मना करा दिया और उन्होंने बोला कि हम जो भी कैबिनेट बनेगी, जिनके नेतृत्व में कैबिनेट बनेगी, हम उन्हें गाइडेंस करेंगे। और इस तरह से जो है ना Jayprakash नारायण जी का हमारे आज़ादी से पहले ही नहीं बल्कि आज़ादी के बाद भी भारतीय इतिहास में बहुत बड़ा योगदान रहा। और आज हम लोग बहुत प्रेम से, बहुत श्रद्धापूर्वक उन्हें इस भारत देश के Loknayak के रूप में जानते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम मोटिवेट होते रहे और आपके लिए जो है ना अच्छी अच्छी कंटेंट लाते रहे। Thank you so much, बहुत बहुत आभार हमारी वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much.